राधे राधे आशा करती हूँ कि आप सभी लोग खुश होंगे, स्वस्त होंगे, मस्त होंगे श्री शिवाय नमस्तो भ्याम ओम नमस्षिवाय आज मैं आप लोग को कथा सुनाने जा रहे हूँ बुद्ध प्रदोश ब्रत कथा जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं प्रदोश ब्रत भवान संकर को समर्पित होता है और इस दिन प्रदोश के दिन भवान संकर का ब्रत रखा जाता है प्रदोश के दिन प्रदोश काल में ही शाम के समय में, प्रदोश काल के समय में साड़े पांच से साड़े साथ के बीच में यह शुब महुर्थ होता है भवान शंकर की पूजा करने की अमशे करने की कथा सुनने की और आरती करके प्रशाद ले करके शिवाले से अपने घर को आने का सबसे शुब महुर्थ यही होता है भवान शिव की आरात्ना करने का जो कोई भी प्रदोस ब्रत को धारन करते हैं उन्हें शिवाले में जा करके जो कि आपके घर के आसपास कोई भी शिवाले हो तो उस शिवाले में जा करके प्रदोस काल में भवान शंकर का जल अभिशेक करके धूप दीप नैवेद्ध भोग लगा करके फूल माला चड़ा करके कथा को सुनना चाहिए उसके बाद आरती करनी चाहिए भवान संकर से छमा प्रातना करके भोले वावा से अपने दिल की बात कह करके शिवाले से अपने घर आना चाहिए अपने हाथ में पुष्प और अच्छत लेले और कथा का रस्पान क रहे हूं बुद्ध प्रदोश ब्रत कथा अमें कथा सुनाने जा रही हूं अपने हाथ में पुष्प और अच्छत अवसले ले एक समय एक वेक्ति अपनी पत्नी को विदा कराने के लिए अपने सवाल गया वहाँ पर कुछ दिन रहने के बाद में उसने अपने साथ ससुर से अपनी पत्नी को विदा करने के लिए कहा किन्तो सब ने कहा कि आज बुद्धवार का दिन है आज के दिन गमन नहीं करते हैं वह वेक्ति नहीं माना और हट कर बैठा कि बुद्धवार के ही दिन अपनी पत्नी को विदा करके मैं ले जाओंगा अंत में उसकी पत्नी की से उतर कर जल लेने चला गया जैसे वह व्यक्ति पानी लेकर अपनी पत्नी के निकट आया तो वह यह देखकर आश्चर चकित रह गया कि ठीक उसके ही जैसे शूरत वाला वो उसकी जैसे ही वेस्वुसा वाला एक व्यक्ति उसके पत्नी के साथ रत में बैठा हुआ है उसको अभी अभी ससुला से भीदा करा कर ला रहा हूँ वे दोनों वेक्ति आपस में जहगडने लगे तबी राज के सिपाही आए और जो लुबेक्ति लोटा लेकर जल लेने गया था उस वेक्ति को पकड़ लिया और कहा कि चलो अब इसको नगर में राजा के समक्ष ले चलते हैं साधी इस्त्री से भी पूछा गया कि तुम बताओ तुम्हारा असली पति कौन है अब पत्नी भी चुपो गई क्योंकि दोनों ही वेक्ति एक जैसे थे वह किसी प्रकार अपने पत्ति को नहीं पहचान सकी तब वह पत्नी वह इस्त्री भवान को बुद्वार भवान को या पा रहा है तभी आकासवानी हुई कि है मुर्क आज बुद्वार के दिन तुझे गमन नहीं करना था तुने किसी की बात की नहीं मानी यह सब लीला बुद्ध देव भगवान की है उस वेक्ति ने बुद्ध देव से प्रात्ना करी और अपनी गलती के लिए छमा मांगी त अपनी इस्त्री को लेकर घर आया तथा बुद्ध वार का ब्रत वे दोनों पति पत्नी नियम पुर्वक करने लगे जो वेक्ति इस कथा को सर्वन करता तथा सुनता है उसको बुद्ध वार के दिन यात्रा करने का कोई दोश्ट नहीं लगता है उसको सब प्रकार के सुख की प्राप्ति होती है बहुद्ध की जय हो बहुद्ध की जय हो बहुद्ध की जय हो बोले बाबा की जय हो आज मैं आप लोंको बताने जा रहे हूं बुद्धवार ब्रत किसे एक रखना चाहिए और इस ब्रत का क्या प्रभाव होता है बुद्धवार का ब्रत ग्रह शांती पुजा का विधी विधान यह होता है, कि इस ब्त में रात दिन में एक बार ही भोजन करना चाहिए, इस ब्रत के समय हरी बस्तों का उप्योग करना सिष्ट होता है ब्रत के अंत में संकर जी की पूजा, धूप, बेलपत्र आदिसे करनी चाहिए भवान गणेश को दुर्वा चाहाना चाहिए और साथी बुद्वार की कथा को सुनकर आति के बाद प्रशादे कर जाना चाहिए बीच में ही नहीं चले जाना चाहिए इस दिन उत्तर दिशा की यात्रा नहीं करनी चाहिए हर हर महा देओ, माता पारवर्ती की चाहिए हो, गणेशी की चाहिए हो और एकादसी बुद्वार्त भवान विष्ण को समर्पित होता है प्रदोश बुद्वार्त भी महिने में दो बार आता है एक शुक्ल पक्ष में, एक कृष्ण पक्ष में जो भवान संकर के अनन्य भक्त होते हैं जो भवान संकर की अराधना करते हैं उन पर विश्वास करते हैं उन्हीं को भजते हैं उन्हीं को फूसते हैं वो प्रदोश ब्रत करते हैं जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं भवान संकर तो अवधर दानी है वो तो विचार ही नहीं करते हैं कि इसके भागे में यह चीज है य वह ब्रह्मा जी कहते हैं जाकर के विश्णु भवान से कि बताईए जो मैंने भाग में नहीं लिखा है यदि मैंने किसी वेक्ति के भाग में घर नहीं लिखा है तो भोले बाबा उसको महल दे देते हैं रहने के लिए मैंने किसी के भाग में यदि पुत्र या कोई पुत्री संतान नहीं दी है लेकिन भवान संकर के राधना करके वह बेक्ति ये भी प्राप्त कर लेता है संतान की प्राप्ति कर लेता है यह ऐसे आउधरदानी है प्रह्मा जी पूशते हैं भवान विश्णु से जाकरके कि बत भुले हैं ही हैं उनको मैं कुछ नहीं कहूंगा उनसे मैं किसी तरह की कोई बात हीं कहूंगा कि ब्रह्मा जी ने उसके भाग में नहीं लिखा है तो आप उसे क्यूं दे रहे हैं इस तरह का कोई प्रश्ण मैं भुले वाबा से नहीं करूंगा क्योंकि भुले वाबा मुझे भी बहुत प्रिये हैं यानि भगवान विष्णु को भी भगवान संकर बहुत प्रिये हैं वो जो भी करते हैं भगवान विष्णु खुश रहते हैं कि वह उन्हें बहुत मानते हैं इस तरह से वह एक देविधाम की बात है कि वहां देविधाम ब्रह्म लोक जो भी कहें जह भगवान शिव और भगवान विश्णु दोनों के आरादना करते हैं और दोनों एक दूसरे के इस तरह से परसपर प्रेम पुर्वक भाव रखते हैं एक दूसरे के प्रति भगवान शंकर की पूजा करके प्रदूस्बत करने से इन चीजों की ही प्राप्ति होती है जब धर्म राज राच्यूत होकर अपने भाईयों के साथ बन में चले गये थे तब उन्होंने भगवान कृष्ण से अपने कष्टों को लेकर जो प्रश्ण किया था उस कथा को आप सुनिए युदिष्टिर भगवान कृष्ण से पूछते हैं कि हे पुर्शोत्तम ऐसा कौन सो उपाये जिससे हम बर्तमान में संक्रटों से मुक्त हो सके हम लोगों को आगे किसी प्रकार का कष्ट न भोगना पड़े किर्पया ऐसा उपाय बताएं इसकंद कुमार्व जी कहते हैं कि जब युदिष्टिर ने विनम्रभाव से हाथ जोड़कर बावार अपने कष्टों के समाधान को उपाय पूछने लगे तो भवान श्रीकृष्ण ने कहा कि हे राजन प्रतिक कामनाओं को पूरा करने वाला एक महान गुप्त ब्रत है युदिष्टिर इस के बारे में मैंने कभी किसी को नहीं वताया हे राजन प्राचिन समय में तब सत्यूग था तब परवत राज हिमांचल की कन्या पारवती ने संकर जी को पती रुप में पाने के लिए घने वन में जाकर कठोर तपस्या की लेकिन भगवान श्रीव प्रसंद नहीं हुए जिव को प्राप्त ना कर सगी किर्प्या करके आप मुझे अपने कष्ट विनाशक दिविवरत जिसे नारज जी ने कहा है उसके महत्व के बारे में बताईए पारवती जी की बात सुनकर गणे जी उस कष्ट नाशक शुभ दायक ब्रत का वर्णन करने लगे गणे जी ने क अतिन्त पुन्यकारी और समस्त कष्ट नाशक ब्रत को कीजिए इससे आपकी सारी मनुकामनाय पुर्ण होंगी और जो विक्ति इस ब्रत को करेगा उसे सफलता जरूर मिलेगी स्रामन मास के किष्ट पक्ष की चतुर्थी तिती की रात में चंद देव का पूजन करना चाहिए उस दिन मन में संकल पे रहना चाहिए कि जब तक चंद रोदे नहीं होगा तब तक मैं पूजन नहीं करूंगी अता निरा हार रहोंगी पहरे गणेश पूजन करके ही मैं इस्थाफत करने चाहिए मूर्ति को कलश पर पहले एक वस्त बिच्छाए उसके उपर अश्ट दल कमल बनाए क्याकरती बनाए और फिर उस मूर्ति को वहाँ पर इस्थाफित कर दें और इसके बाद सोड़स उपचारविदी से पूजन करें प्रतिमा का ध्यान करते इस के बाद के हैं यह आपके लिए पाद है यह हे संकरसुमन यह आपके लिए अर्ध है, हे मापुत्र यह आपके लिए इस्नानार्थ चल है, हे वकरतुन यह आपके लिए आचमनी जल है, हे शूर्पिकर्ण यह आपके लिए वस्त्र है, हे शुशोभीत यह आपके लिए यगोपवीत है, हे गणेश्वर आपके लिए रोल प्रणाम करने के बाद छमा प्राटना करें इस तरह से शोडर उपचार करके भवान को भोग लगाएं हे देवी देशी घी से 15 लट्डू बनाए सब से पहले भगवान को लट्डू अरपित करें फिर उसमें से 5 लट्डू ब्रामणों को देदें अपने सामर्थ केमसा दख्षान दें फिर चंदोदे पर चंद्रमा को अर्ग दें अगर देते से मैं यह कहें कि हे देवी तुम स कहें हे लंबोदर आप हर विक्तिकी एक्षाओं को पूरा करने वाले हैं आपको मेरा प्रणाम है हे समस्त विग्णों के नाजक आप मेरी कामनाओं को फून करें तत पश्चात ब्रामण की प्रातना करें हे दिवे राज आपको नमश्कार है आप शाक्षा देप सरूब हैं गणेश्ट की जी की प्रसनता के लिए हम आपको लड़ू समर्पित कर रहे हैं, हम आपको नमस्कार करते हैं। करना चाहिए यह ब्रत जन्व भर या 21 वर्ष तक किया जा सकता है। यदि इतना करना ही संभव नहीं हो तो एक वर्ष तक इस वर्ष को करें। और थोड़ा सा जल अवसर रख लें। जब इस पूरे कथा को सुन लें तो उस अच्छत फूल भगवान गणेश्ट के सामने समर्पित कर दें। जो भी आपके पास में भोग के वस्तु हो। धूप, तीप, नवेद ये सब दिखाएं। गणेश्ट जी की प्रतिमा को पूजा करें। उसके बाद में आरति करें। गणेश्ट जी की इस्तुति करें। और इस्तुति काने के बाद में अपने बढ़े भाव से गणेश्ट जी से प्रत्ना करें। गड़ेजी को भोग में लड़ू अवस्य लगाएं, मोदक हो तो मोदक लगाएं, गड़ेजी को दुर्वा बहुत पसंद है, दुर्वा अवस्य चड़ाएं एक ग्यारह ये 21 दुर्वा का गाठ बना लें, गाठ बना करके भवान गड़ेजी के सामने रख दें और गड़ेजी को पीला सिंदूर अवस्य लगाएं, जब आप चंद्रमा को अर्ख दें, तो जिस लोटे से चंद्रमा को अर्ख दें, उस जल में थोड़ा सा दूद, कच्छा दूद थोड़ा सा डालें, मीठे में कुछ भी डालें, चाहा बतासा डालें, चाहा शक्कर डाल इस तर से भवान गणेजी की बढ़े ही मन से भाव से पूजा करें, गणेजी की इस्तुती अवस्य करें, जो गणेजी का द्वादस नाम है, पर्णमि शिशा देवी, कौरी, पुत्रम बिनायकं, भक्ता अवासम, इसमनेते, कामासिद अर्थे, प्रतम वक्रतुन्नम, एक द एक दस गणपती, द्वादस तुग जाननम, द्वादस एतानि नाचा विग्न वेम, तस सर्फ सिद्ध करम प्रभू, इस इस लोक को, इस इस्तुती को, यह गणेजी के बारह नाम है, इसे अवस्य पढ़ें, इन बारह नामों के पढ़ने से, गणेजी बहुत ही प्रसंद होते हैं, और धन, संपती, आयू, व्यापार में हानी हो रहा है, तो वह भी दूर होता है, और सारे विग्न को भगवान करने से दूर करते हैं, और सारे कारे बनने लगते हैं, सब का मंगल हो, इस इस्तुती को जरूर पर हैं, आशा करती हूँ, कि आप लोगों को यह जानक परण करे भगवान संकर कर उसे चाहिए कि सारा दिन किसी भी प्रकार के सांसारिक प्रपंच में ना पड़े सारा दिन ओम नमाशिवाई ओम नमाशिवाई इस तरह से भगवान संकर कर नाम को जबते रहें इस मंत्र को जबते रहें और किसी की चुगली ना करें किसी की कुन फल आपको प्राप्त हो सके और भवान संकर की किर्पा प्राप्त हो सके वो आपके बृत और पूजन से आप पर प्रसन हो आशा करती हूं कि आप लोगों को यह जानकारी अच्छी लगी होगी किर्पया मेरे वीडियो को लाइक जरूर करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा बेल आइकन अवसे ही दवाएगा आप सबी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद लाइक करने में आप लोगों का कोई नुक्सान है सो प्लीज लाइक जरूर करिएगा